इत्ता तेल डलता है सब्जी में स्वाद के चक्तर में घर लुटाए दे हो नगर जल गया मौतरमा को कोई खबर ही नहीं है इत्ता तो पता है न कि तेल कित्ता महेंगा है और यह भी जानती हो कि गात्री की नौकरी छुड़ गई है अब आज की आंगर नहीं हमा के आज के रखना चालते हैं दादी के तो मा है ना फिर बता पहले पैसे अम्मा के रखने फिर ले जाकर आज के रखना और यह दो रखने पैसे भी है तेज़ तो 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 यह तो प्यासे उड़ाए तो उसके बाद क्या सिर्फ एक सो पचास उते पूती नहीं अगर ये रोज तेन सो चार्ट सुरुफे के आमदनी है तो फिर लड़ दूसी के फैरे किस्त का पैसा कब देता होगा जो उट के मूझ से जीरे के बराबर निकाल कर लाई हो ना अपनी आमदनी लेती जाओ अपनी मा को दे दे ना उनको बुरा लगेगा बिटी का जो पहला बिजनस है वो ही नहीं चला और बिटी को इसी थायूसी और घर में दादी भी पुरी उससे में है तो क्या होगा आगे आगे बहुत इंट्रेस्टिंग सा टर्न लेने वाला है बिटी बिजनस वाली जो बिजनस वो पहले करती है वो ब्यूटी शॉप का करती है क्योंकि उसको बिजनस का इतना नौलिज नहीं होता है लेकिन उसका आग रहा है उसका मन बहुत होता है इसलिए वो एक beauty shop खोल के बैठती है जिसकी बाद पता चलता है कि वो business उसका चल नहीं रहा है कैसे वो पान का shop खोलने के लिए उसकी जो idea आती है सो वो कैसे आता है वो turn अभी लेने वाली story जो main मुद्दा है हमारी कहानी का बापरे लड्डू सिंग का तो इतना प्रकोप है हमारे उपर की actually में डर लगने लगा है कि उनको सारा पैसा लोटाना है जो उनसे करजा लिया गया है business के लिए